झारखंड के पुलिस महानिदेशक एवं पुलिस महानिरीक्षक के निर्देशानुसार गढ़वा जिले में अपराधियों के खिलाफ लगातार कार्रवाई की जा रही है। पिछले कुछ महीनों से गढ़वा और आसपास के थाना क्षेत्रों में बैंक से पैसा निकालने वाले नागरिकों की रेकी कर उनके बैग या मोटरसाइकिल की डिक्की से पैसे छिनतई चोरी की घटनाएं हो रही थीं। इन घटनाओं के उद्भेदन हेतु गढ़वा के पुलिस अधीक्षक के निर्देश पर अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी के नेतृत्व में एक एसआईटी का गठन किया गया। इस विशेष टीम ने विभिन्न स्थानों और बैंकों के सीसीटीवी फुटेज का अवलोकन कर संदिग्धों की पहचान की। उनके फोटो को गश्ती दल को सौंपा गया। इसके तहत 24 अगस्त 2024 की सुबह गढ़वा थाना की गश्ती टीम ने रंका मोड़, गढ़वा के पास एक संदिग्ध व्यक्ति को पकड़ा। पूछताछ के दौरान उसने चोरी और छिनतई की घटनाओं में अपनी संलिप्तता स्वीकार की। गिरफ्तार अभियुक्त की पहचान दीपक यादव, पिता सु महेश यादव, निवासी नया टोला, जोराबगंज, थाना कोढ़ा, जिला कटिहार, बिहार के रूप में हुई। उसने बताया कि वह और उसके साथी विभिन्न शहरों में जाकर बैंकों में रेकी कर लोगों से पैसे और सामान की चोरी छिनतई करते थे। उन्होंने फर्जी पहचान पत्र, मोबाइल सिम और चोरी की मोटरसाइकिल का उपयोग किया। इनका गिरोह गढ़वा, डाल्टनगंज, औरंगाबाद, देवघर, जामताड़ा, फतुहा, हाजीपुर, पटना, नालंदा, पूर्णिया जैसे कई शहरों में सक्रिय रहा है। पुलिस ने गिरफ्तार अभियुक्त के पास से चोरी की दो मोटरसाइकिलें, नकदी, फर्जी मोबाइल सिम, आधार कार्ड और चोरी के अन्य सामान बरामद किए। अन्य तीन अभियुक्त अमित यादव, लखन यादव और आनंद यादव की तलाश जारी है। बताते चले कि दीपक यादव और उसके साथियों के खिलाफ विभिन्न राज्यों में कई गंभीर मामलों में प्राथमिकी दर्ज है। इनमें चोरी, छिनतई, आर्म्स एक्ट और अन्य अपराध शामिल हैं। Garhwa Police इस मामले में आगे की जांच कर रही है और अन्य अभियुक्तों की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी कर रही है।
भास्कर कोचिंग सेंटर, चिनिया मोड़, काली स्थान के निकट, गढ़वा। हमारे यहाँ क्लास एट्थ, नाइन्थ और टेंथ के सभी विषयों की पढ़ाई होती है। सभी कक्षाएं हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यमों में संचालित की जाती हैं। गरीब बच्चों के लिए फीस में विशेष छूट। कम फी में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा का एकमात्र नाम भास्कर कोचिंग सेंटर, चिनिया मोड़, काली स्थान के निकट, गढ़वा।